दोस्तों इंडिया में 5G की सुरुवात होने जा रही है 5G स्मार्टफोन की सुरुवात होने जा रही है 5G network तो अभी तक आप लोगों को नहीं मिला है March अप्रेल के अंदर यहां पर 5G का option होने वारा है तो आज इंडिया में 5G के बारे हम पूरी डिटेल में बात करने वाले तो चलिए दो सु स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो आगे बादने से पहले सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए नीचे जो रेड कलर का सबस्राइब बटन आ रहा उसको आप प्रेस कीजिए और जो साइड में बैल आइकन आता है उस पर आप क्लिक कीजिए और बाद में आप आल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि आप पाएं लेटेस टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले इंडिन जुगा टेक पर तो इसलिए जो है वो इस बाद स्पेक्ट्रम आउक्शन में पार्ट स्वेट नहीं करेंगे तो एटेल के द्वारा तो फिलाल यहीं बोला गया है यान कि एटेल जो है आप लोगों के लिए अभी 5G सर्विसिज लेकर नहीं आ रहा है बात करें वोड़ आप ओन आइडिया की तो उन पर तो एटेल से और भी ज्यादा जो है आपर डियो स्पेंडिंग है एजियार का और जियो को यहाँ पर नेटवर्क है दोस्तों वो बिल्कुल 5G रेडी है उनको किसी तरह से कोई काम यहाँ पर नहीं करना पड़ेगा अपने नेटवर्क के लिए अप्ग्रेड उन्हें नहीं करना पड़ेगा जबकि इन ओपरेटर्स को एटेल आइडिया वोड़ा पू लेकिन अभी तक जो है इंडिया में 5G स्मार्फोन आवलेबल नहीं था कि नेटवर्क भी आवलेबल नहीं था लेकिन अब इंडिया में 5G स्मार्फोन लॉंच होने जा रहे हैं वीः rode के द्वारा जो को उनका IQ three स्मार्फोन ने दोस्तो वो 25 फरवरी को लॉंच किया जा और वीवो के दोारा यानि की आईपू के दोारा यहां पर बताया गया था कि यह जो है इंडिया का पहला 5G स्मार्फोन होगा लेकिन दोस्तों कल साम को realme के दोारा tweet करके बता दिया गा है कि वो भी अपना realme X50pro 5G स्मार्फोन लॉंच करने जा रहें और वो वीवो के IQ 3 से पहले इंडिया में launch किया जाएगा जो कि 24 फरवरी को दोपेर धाई बज़े launch किया जाने वाला यानि कि इंडिया का जो यहाँ पर optional पहला 5G smartphone होने वाला है वो Realme X 50 Pro 5G smartphone होने वाला यानि कि Realme इंडिया में अपना पहला 5G smartphone लेकर आ रहा है यानि वीवो इस से पहले बोल रहा था कि वो यहाँ पर पहला 5G smartphone लेकर आ रहे है तो दो smartphone यहाँ पर जो है 5G enabled smartphone launch के जाएंगे 24 और 25 फरवरी को पहला यहाँ पर 24 फरवरी को जो launch किया जाएगा वो Realme X 50 Pro 5G होने वाला है इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 865 वाला processor देखने को मिलेगा 65 Watt की जो है आपको SuperDart Fast Charging का support देखने को मिल जाएगा 90 Hz के refresh rate वाली screen आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पर जो camera होने वाला दोस्तों आपको इस smartphone में 6 camera देखने को मिलेगे दो आपको front में देखने को मिलेगे जो की punch hole के रूप में आपको provide के जाएगे जबकि जो है rear में आपको quad camera setup देखने को मिलेगा जो main sensor होगा दोस्तों यहाँ पर वो 64 megapixel का होगा और इस smartphone में आपको dual mode 5G का support देखने को मिलेगा तो Realme की तरफ से X50 Pro 5G smartphone इंडिया में 24 फरवरी को launch किया जाएगा और यहाँ पर जो Vivo का smartphone होगा दोस्तों वो होगा Vivo IQ 3 इस smartphone में भी आपको same वही processor देखने को मिलेगा जो आपको Realme X50 Pro 5G में देखने को मिलेगा यानि की Qualcomm Snapdragon 865 वाला यहाँ पर आपको processor देखने को मिलेगा और अभी तक है यह सबसे fastest smartphone बताया जा रहे तो काफी कमाल का smartphone होने वाला है और अब तक का सबसे highest performing smartphone ही बताया जा रहा है यानि की दो smartphone और दोनों में ही आपको 5G का यहाँ पर support देखने को मिलेगा smartphone तो दोनों launch कर दी जाएंगा और दोनों की जो कीमत होगी मेरे साब से वो करीबन जो है 40,000 रुपे के आसपास होगी यानि की 40,000 रुपे के आसपास फिलार इंडाय में आपको 5G smartphone देखने को मिलेगा realme और वीवो की तरफ से लेकिन यार अगर इंडाय में 5G network ही नहीं होगा तो इतने महंगा smartphone का अभी आप क्या use करेंगे क्योंकि दोनों ही company जो smartphone लिकरा रहें नेटोट के यहां पर available नहीं है कीमत काफी ज़्यादा होगी आप 5G का भी वहां पर use नहीं कर पाएंगे वैसे यार आप लोग बदाना कि अगर ये दोनों smartphone जो है करीबन 30 और 40,000 रुपे के आसपास आते हैं तो इन में से आप कौन सा smartphone लेना पसंद करेंगे नीचे comment section में comment करके जरूर से बदाना